हम जलालपूर का राव है जो की आज हो रहा है अभी इंस साम ourselves sc कुल रहा है देख सकते हैं रिचाह यह पुरा है यह या यतर passé चॉटे-चूटे देख यह पुरा इतना तेज आधी चल ला है कि बहुत साड़े पेड़ पौदे गिरे हुए हैं कि बहुत दिनों बाद हमने बरब देखा है कि देख सकते हैं कि इसम बहुत तेज हवा भी है और पानी अंदर तका रहा है बाद का एक दम देख सकते हैं इसम पेड़ गिर जाएंगे तो यह पानी देखिए अंदर आ रहा है इसम पानी देखिए अंदर आ रहा है आई आई हम आपको अंदर घर में लेकर चलते हैं दिखाते हैं कैसा है हमारे घर के पत्थर है पत्थर आप देख सके देखिए देखिए तो अब भूली एच रहा है पूरा इजम परसाथ है देखिए पूरा तेज हवा है हमें लगता है पेड़ पादे बहुत गिरे होंगे तो हमें अंदर चलना चाहिए हम अंदर दिखाते हैं देख सकते हैं कि हमारे घर के अंदर का माहौल जो कि घर में भी बानी आ रहा है क्योंकि एंडर ग्राउंड मे ऺधिए तो इतना देखिए बारम यहां बना थेज हवा है कि बहुत ज्यादा इज हवा है कि आगा जाल आप देख सकते हैं यह अपर आप देख सकते हैं यह देखिए लगको जादा बरफ देख सकते हैं बीचना बरफ गिर रहा है बड़ा-बड़ा देख सकते हैं जराल पुरा मेटकरणनगर का महौल है हम आपको दिखाते रहेंगे तो आप बने दिये इसको खाया जाए। ज़िए खाया जाए। थे की अदो कि रहें दो करोना और लोना होगा तो दिक्कत हजाएगा लेकिए पूरा पानी अधर आ cannabis आज रहा है तो यहीं है बरब ही बरब गिर रहे हैं देखिए हाथ में आ गया है ऐसे हाथ लगाई है हाथ लगाए कि कपड़ा बीच जा रहा है तो बहुत ज्यादा तेज हावा है तो आप भी सेफ रहिए क्योंकि परसात आने वाला है तो देखते हैं यह घर में भी आ गया है अगया है तो बंद करें पर अगवान जी बास ने बोलेनाद वस्त कभी जी देखिए यहां पर गड़ाफ है और अपने तुनाश्कारा वरफ गिर रहा है वाइसाब करें अगर के अंदर पानी आ रहा है पहली बार ऐसे अब बड़ साथ देख रहे हैं और यह देखिए वारफ फुराफ बहुत ज़्यादा बगवान जी बस रुक चाहिए बोलेनाद जी तुनाप पानी हो गया है तो बहुत ही तो यह है दिकत तुना बरफ है यह देखते हैं तो अभी हम चट पे हैं और यहां चट का नजारा हम दिखाते हैं अच्ट से पुरा व्यूव अभी हो रहा है हलका बुलका और वारिस पूरा देखिए चट पर पानी आए चुका है यह वाइपर लेके चट का पानी निकालना है सेलेद भाई और यहां हमारे घर के सामने पेड़ गिर गया है अभी फोन किया गया था वन विभाग वालों को जो कि अभी आएंगे इस प अब दो यह थे अब भाँ खंबे और तार गिर गए है तो और यहां का मावल देखिए जो कि पूरा पानी पानी हो गया है सोलर पैनल भी इतना तेज हवा था कि हमारा सोलर पैनल जो था वह भी नीचे चला गया पिर उसे साइग किया गया है मतलब उसका वह जो है स्टैंड च्टक गया था और यहां बहुत सारा पानी उड़ा हो गया देख सकते हैं यह अभी मैं आज एक मैं है जो कि बहुत ज्यादा पानी बरसा हुआ है और इतना ज्यादा कि पहली बार इतना पानी बरसा गया है मई में अभी जून जुलाई तो बाकी ही है देख सकते हैं इतना पानी पानी अब यह देश निकल लाया है तो बहुत ज्यार्दा दिक्कत हो गई है वी वर्स मां धर्षा जान है पूरा इतना ज्यादा ज्यांब भूगा है गर के बाहर कि रास्ता सब्लॉक्ष हो गया चाहिए बहुत सारा पेड़ भी गिरा हुआ है तो इस कारड भी बहुत ज्यादा पेड़ गिरे हुए इस कारड लोग आन जान नहीं पा रहे हैं तो इसी कारड देख सकते हैं कि यह नीम का पेड़ गिरा हुआ है कि यह गिरा हुआ है